नमस्कार, न्यूज़ लाइन में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ राम। खबरों की शुरुआत करेंगे सबसे पहले भिरखीबाद मोड़ के पास एक एंबुलेंस अपना संतुलन खो बैठा, जिस कारण एंबुलेंस पलट गया। एंबुलेंस में सवार जच्चा बच्चा सुरक्षित रहे, वहीं ड्राइवर को हल्की चोट आई है। बताते चलें कि रांची के रानी चिल्ड्रन हॉस्पिटल से इलाज कराकर लौट रहे थे पति पत्नी।
मंगलवार को गिरिडीह देवघर मुख्य मार्ग के नवादा गाँव के पास रानी चिल्ड्रन हॉस्पिटल रांची से देवघर जिले के रिखिया थाना अंतर्गत बलसारा आने के क्रम में डीएल बोलेरो एंबुलेंस, जिसका number DL one V A four zero five eight के चालक को नींद आ जाने से संतुलन बिगड़ गई। एंबुलेंस पलटी और उसमें सवार पति पत्नी समेत 18 दिन के बच्चे बाल बाल बच गए। घटना की खबर मिलते ही बुढ़ई थाना के एएसआई ओम प्रकाश दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर एंबुलेंस को कब्जे में लेकर घायल पति पत्नी एवं बच्चा समेत गाड़ी के चालक को इलाज के लिए सदर अस्पताल देवघर भेज दिया गया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि गिरिडीह देवघर मुख्य मार्ग भिरखीबाद के नवादा गाँव के पास सुबह छह बजे रानी चिल्ड्रन हॉस्पिटल रांची से सवार पति पत्नी समेत 18 दिन का बच्चा को लेकर अपने गाँव जिला देवघर थाना रिखिया बलसारा जा रहे थे। उसी क्रम में चालक को नींद आने से संतुलन बिगड़ गई, जिससे एंबुलेंस पलटी और दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इसमें सवार पति टिंकू कुमार मेहता 24 वर्षीय, पत्नी बबली कुमारी 22 वर्षीय एवं 18 दिन के बच्चे बाल बाल बच गए। वहीं ड्राइवर मेहताब अंसारी व खलाशी हकीम अंसारी को चोट आई और इलाज के लिए देवघर अस्पताल भेज दिया गया।
और मंगलवार को मधुपुर अनुमंडलीय अस्पताल के द्वारा दो सौ बावन लोगों का कोरोना वायरस जाँच के लिए सैंपल संग्रह किया गया।
मंगलवार को अनुमंडलीय अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर मोहम्मद शाहिद के निर्देशानुसार lab technician Vinay Kumar, Varun Pandit, Mahmood Alam, MPW Ajay Kumar Das द्वारा कुल दो सौ बावन व्यक्तियों का कोरोना वायरस जाँच हेतु सैंपल संग्रह चांदमारी, मोहनपुर, घगरजोरी तथा अनुमंडलीय अस्पताल मधुपुर में किया गया। दो सौ बावन में से संतावन व्यक्तियों का एंटीजन किट द्वारा जाँच किया गया, जबकि 40 व्यक्तियों का ट्रूनेट मशीन द्वारा जाँच किया गया, जिसमें सभी का परिणाम निगेटिव प्राप्त हुआ। वहीं 155 व्यक्तियों का आरटीपीसीआर जाँच हेतु सैंपल संग्रह किया गया। इस संदर्भ में उपाधीक्षक डॉक्टर मोहम्मद शाहिद ने बताया कि संभवतः एक सप्ताह में सभी आरटीपीसीआर सैंपल का परिणाम प्राप्त हो सकता है। आशा करता हूं कि सभी का परिणाम निगेटिव प्राप्त हो, परंतु एहतियात के तहत सभी को सभी आरटीपीसीआर जांच किए गए व्यक्तियों को होम क्वारंटाइन कर दिया गया।
आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ सीडीपीओ ने की मॉडल बैठक, वहीं उन्होंने सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में उपलब्ध कराई गैस चूल्हा।
मंगलवार को मधुपुर ग्रुप वाइज मॉडल पाठक सेविकाओं के साथ मधुपुर प्रखंड कार्यालय कैंपस बाल विकास परियोजना कार्यालय सभागार भवन में सीडीपीओ पूनम सिन्हा की अध्यक्षता में हुई। इस मौके पर बेहतर आंगनबाड़ी संचालन के लिए सेविकाओं को दिशा निर्देश जारी किया गया। मौके पर सीडीपीओ श्रीमती सिन्हा ने कहा कि कोरोना महामारी को लेकर सारा व्यवस्था बिगड़ गया था, आंगनबाड़ी संचालन पर इसका बड़ा असर पड़ा। अब व्यवस्था सुधार किया जाएगा और बच्चों का पोषाहार पर ख्याल ज़्यादा रखा जाएगा। बेहतर केंद्र संचालन के लिए समय पर केंद्र को पोषाहार उपलब्ध कराने की बात कही ताकि केंद्र में बच्चों की उपस्थिति बढ़े और पूर्व की तरह दोबारा केंद्र संचालित हो। उन्होंने बेहतर केंद्र संचालन के लिए ज़रूरी चीज़ों की उपलब्ध कराने की कोशिश की बात कही। उन्होंने बताया कि आंगनबाड़ी केंद्र को गैस चूल्हा उपलब्ध कराया जा रहा है। कोरोना महामारी को देखते हुए और सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखते हुए सेक्टर वाइज सेविकाओं को बुलाया गया। मंगलवार को कुल 60 केंद्र के सेविकाओं को गैस चूल्हा वितरण किया गया। साथ में केंद्र के लिए टेबल, कुर्सी, दवाई किट भी दिया जा रहा है। मौके पर सुपरवाइजर निवेदिता नटराजन, सलमवती हेम्ब्रम, प्रियंका कुमारी, लिपिक प्रकाश दास, अशोक मांझी, रिंकू दास समेत दर्जनों आंगनबाड़ी सेविका उपस्थित थी।
हो चुका है कि हम लोग आवश्यक बैठक कर सकते हैं, प्रशिक्षण वगैरह भी पहले से कुछ बाकी है। कोविड उन्नीस के तहत जो रुक गया था वो सबको करने का आदेश प्राप्त है, उसी के तहत इन लोग का बैठक भी बुलाया गया था और दिशा निर्देश दिया गया है। कोविड को ध्यान रखते हुए अभी भी काम हम लोग को करना है। मीटिंग वगैरह में नियमित आएंगी और जो हम लोग का पोषाहार वगैरह सब बंद हो गया था तो चूँकि पोषाहार का पैसा प्राप्त होने लगा है तो पोषाहार भी अवरुद्ध अवरुद्ध रूप में चलाएंगी और विश्राम टाइमली देंगी और मीटिंग निश्चित रूप से समय पर अटेंड करेंगे।
और
है वो एच सी एम चलता है बच्चों का, हॉट कुक मील चलता है, उसके लिए भी चूल्हा और पाइप आया हुआ है, वो इन लोग को भी वितरण किया जा रहा है। और आंगनवाड़ी आंगनवाड़ी आकस्मिकता मद में अभी टेबल भी मंगाए हैं हम लोग, तो वो भी वितरण किया जा रहा है। फिर स्वास्थ्य संबंधी कुछ था तो वो भी मंगाया गया है, तो वो भी इन लोग को वितरण किया जा रहा है।
और मधुपुर महाविद्यालय के डिग्री थ्री स्पेशल कोर्स व सेमेस्टर सिक्स के विज्ञान विषयों के प्रायोगिक परीक्षाओं की तिथि जारी कर दी गई है, जिसमें कुछ विषयों की परीक्षा मधुपुर महाविद्यालय में होगी, जबकि कुछ विषयों की परीक्षा एएस महाविद्यालय में होगी। उन कौन-कौन से विषय इसमें शामिल हैं, देखिए रिपोर्ट।
मधुपुर महाविद्यालय के डिग्री थ्री स्पेशल के परीक्षार्थियों की जंतु विज्ञान प्रतिष्ठा विषय की प्रायोगिक परीक्षा 5 नवंबर 2020 को एएस कॉलेज देवघर में ली जाएगी तथा भौतिकी प्रतिष्ठा विषय की प्रायोगिक परीक्षा एएस कॉलेज देवघर में 11 नवंबर 2020 को ली जाएगी तथा रसायन शास्त्र प्रतिष्ठा विषय की प्रायोगिक परीक्षा 4 नवंबर 2020 को मधुपुर महाविद्यालय मधुपुर में होगी तथा अंग्रेजी प्रतिष्ठा विषय के छात्र छात्राओं की मौखिक परीक्षा 9 नवंबर 2020 को मधुपुर महाविद्यालय मधुपुर में पूर्वाह्न 9 बजे से होगी।
वहीं यूजी सेमेस्टर सिक्स के रसायन शास्त्र की प्रायोगिक परीक्षा मधुपुर महाविद्यालय मधुपुर में 4 नवंबर 2020 को ली जाएगी। यह जानकारी मधुपुर महाविद्यालय मधुपुर के केंद्राधीक्षक डॉक्टर रत्नाकर भारती ने दी।
और सर्किल इंस्पेक्टर सुनील टोपनो ने अपने कार्यालय कक्ष में की मासिक समीक्षा बैठक। वहीं उन्होंने सभी थाना प्रभारियों को यह निर्देश दिया कि लंबित मामलों को जल्द निष्पादित करें।
मंगलवार को सुनील टोपनो के कार्यालय में सर्कल इंस्पेक्टर की अध्यक्षता में एक बैठक हुई, जिसमें विगत माह के लंबित कांडों का अनुसंधान व निष्पादन जल्द से जल्द करने का उनके द्वारा आवश्यक निर्देश दिया गया। उन्होंने लंबित कांड, वारंटी, कुर्की का भी निष्पादन एवं संबंधित मामलों का निष्पादन जल्द से जल्द करने और पासपोर्ट की जांच शीघ्र करने का निर्देश दिए। मौके पर बुढ़ई थाना प्रभारी जैनुल अबेदीन, पाथरोल थाना प्रभारी आशिम कुमार, करो थाना प्रभारी राजेश टुडू, मार्गो मुंडा के खतती खजूर, मधुपुर महिला थाना प्रभारी रूबी मिंज समेत पुलिस मौजूद थे।
मदर्स इंटरनेशनल एकेडमी के अनुभवी शिक्षक गुरुदास पाल का हुआ निधन। वहीं स्कूल के सभी शिक्षक शिक्षिकाओं ने दी भावभीनी श्रद्धांजलि।
मदर्स इंटरनेशनल एकेडमी आज शोक स्तब्ध है। विद्यालय की स्थापना काल से जिस अनुभवी शिक्षक का सहयोग मिलता रहा, वह शिक्षक गुरुदास पाल आज हमारे बीच नहीं रहे। पैतृक ग्राम हवेली खड़गपुर में उनका देहांत हुआ। इस शोकाकुल परिस्थिति में मदर्स इंटरनेशनल परिवार पाल सर को श्रद्धांजलि प्रदान कर रहा है। इस अवसर पर विद्यालय के निदेशक मनोज कुमार कलबलिया ने कहा कि गुरुदास पाल जी केवल शिक्षक ही नहीं, बल्कि वह हमारे मार्गदर्शक भी थे। उनका इस तरह चले जाना विद्यालय के लिए अपूर्णीय क्षति है। भगवान उनकी विदेही आत्मा को स्वर्गवास तथा परम शांति प्रदान करें।
महेंद्र मुनि सरस्वती शिशु विद्या मंदिर द्वारा दो दिवसीय ग्राम दर्शन सह अभिभावक संपर्क अभियान का मंगलवार को समापन हुआ। बता दें, इस अभियान की शुरुआत सोमवार को की गई थी। महेंद्र मुनि सरस्वती शिशु विद्या मंदिर द्वारा दो दिवसीय ग्राम दर्शन सह अभिभावक संपर्क अभियान का मंगलवार को समापन हुआ। बता दें, इस अभियान की शुरुआत सोमवार को की।
महेंद्र मुनि सरस्वती शिशु विद्या मंदिर दो दिवसीय ग्राम दर्शन सह अभिभावक संपर्क का अभियान सोमवार से प्रारंभ हो गया। सोमवार पहले दिन विद्यालय के शिक्षकों ने पाथरोल, खमरबाद, रांगा सिरसा से मांझी डी, चोरमारा, पथरड्डा से गोविंदपुर, साप्तर, गोईठाडी, परजोड़ी, मोहबदिया सहित लगभग तीस गांवों का दौरा किए। इस दौरान बच्चों की पढ़ाई लिखाई, ऑनलाइन की शिक्षा व्यवस्था, अभिभावकों की राय तथा अन्य समस्याओं पर व्यापक चर्चा की गई तथा उनकी समस्याओं पर समाधान विषय पर विचार विमर्श हुआ। अभिभावकों और बच्चों ने जल्द विद्यालय में अध्ययन अध्यापन की इच्छा जताई। उन्होंने यह आशा व्यक्त किया कि झारखंड सरकार जल्द ही विद्यालय खोलने की अनुमति देगी। अभिभावकों का कहना था कि जब सब व्यवस्थाएँ चालू हो रही हैं तो शिक्षण संस्थाओं के साथ नाइंसाफी क्यों की जा रही है। विशेष रूप से दसम और द्वादश में पढ़ने वाले बच्चे अत्यधिक चिंतित और भयभीत दिखे। इस दो दिवसीय अभियान में विद्यालय के प्रधानाचार्य शिव कुमार चौधरी, शिवनाथ झा, डमरुधर सिंह, विनोद कुमार तिवारी सहित दर्जनों शिक्षक सम्मिलित हुए।
गई थी। खबरों का सिलसिला न्यूज़ लाइन पर लगातार जारी है। बने रहे हमारे साथ, जल्द लौटेंगे कुछ और ताज़ा तरीन अपडेट के साथ। फिलहाल दीजिए इजाज़त, नमस्कार।